Hello friends, मैं हूं jyoti Singh और आप देख रहे हैं Success path. आज की इस वीडियो में हम Bteup या पॉलिटेक्निक का जो आठ सेमेस्टर यानी कि विषम सेमेस्टर के जो एग्जामिनेशन होने वाले हैं first, third and fifth semester के स्टूडेंट का, तो उनसे रिलेटेड हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर बात करेंगे एग्जामिनेशन से रिलेटेड कि एग्जामिनेशन हॉल में आपको किस प्रकार से क्वेश्चन को सॉल्व करना है, टाइम का मैनेजमेंट कैसे करना है, ड्राइंग का पेपर अगर आपका है तो ड्राइंग शीट को कैसे मैनेज करके बनाना है, पूरी ड्राइंग कैसे कवर करनी है, तो इस पूरे पॉइंट के ऊपर हम बात करेंगे। तो इस वीडियो पर इन तक बने रहें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चाहे आप किसी भी सेमेस्टर या किसी भी ईयर के स्टूडेंट हैं तो ये मैटर नहीं करता, चाहे आप किसी भी ब्रांच के हैं, आप सभी के लिए ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि आपको एग्जामिनेशन से पहले क्या क्या बातों को ध्यान रखना है और एग्जामिनेशन हॉल में आपको क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। कम टाइम में आप जितना भी टाइम आपको मिल रहा है उस पूरे टाइम का कैसे यूज करना है और पूरे क्वेश्चन को आपको सॉल्व करके आना है। किन किन बात, कौन कौन सी ऐसी महत्वपूर्ण बातें हैं जिस पे आपको ध्यान देना है। तो चलिए हम देखते हैं, कुछ पॉइंट हम यहाँ पर नोट कर लिए हैं, इसके अकॉर्डिंग आपको जो भी पॉइंट है, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसके बारे में बताएंगे, लेकिन और भी एक्स्ट्रा कुछ एक दो पॉइंट है उसको भी यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा। तो जो फर्स्ट पॉइंट हमारा है, एग्जाम के दिन एक दिन पहले हमें क्या करना चाहिए। तो एग्जाम जैसे मान लीजिए कल आपका एग्जाम होने वाला है, तो आज आप पूरे दिन आप रिवाइज कर सकते हैं जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यदि आप सिविल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं तो आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो इसी चैनल पर मिल जाएगी, तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का एक आप शॉर्ट नोट्स बनाए होंगे या फिर जहाँ कहीं भी आप टिक किए होंगे उसको मार्क किए होंगे, तो उसको आप वहाँ से एक बार रिवाइज कर लेंगे पूरी त, अच्छे तरीके से। उसके बाद आराम से आपको पूरी नींद लेनी है, ऐसा नहीं कि रात भर पढ़ते रह गए हैं फिर सुबह एग्जाम में जाके वहाँ पर सो रहे हैं, ऐसा नहीं करना है। आपको पूरे दिन रिवाइज कर लेना है, रात में आराम से आप सोएंगे, सुबह उठ के एक बार आप देख लेंगे सारे क्वेश्चन को, और उसके बाद से जो भी अगर फार्मूला वगैरह है तो उसको आप देख सकते हैं और उसके बाद से आप आराम से जाके एग्जाम दे सकते हैं। तो एक दिन पहले आपको ये सारे प्रोसेस करने हैं। अगर आपके को जो भी एग्ज़ाम है इस टाइम तो आपका ज़्यादा गैप नहीं मिलने वाला है, तो कंटिन्यूअस आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो आप इस प्रकार से अभी तो टाइम है आपके पास, तो आप चाहे तो तैयारी कर सकते हैं अच्छे से। जैसे मान लीजिए दो तीन एग्ज़ाम आपके कंटिन्यू होने वाले हैं, तो आप अभी जो तैयारी कर रहे हैं अभी तक तो आपके सारे कंप्लीट तैयारी हो चुकी होगी, आप रिवाइज कर रहे हैं, तो आप जो पेपर सबसे पहले उसको एक बार अच्छे से रिवाइज कर लीजिए, फिर दो उसके बाद है उसको रिवाइज कर लीजिए, फिर जैसे मतलब आपका जो कंटिन्यू पेपर होने वाला है उनको एक ही बार आप सबको तैयार कर लीजिए। एग्जाम के एक दिन पहले जो आपका पेपर होने वाला होगा केवल उसी पर आपको फोकस करना है। तो इस प्रकार से आप तैयारी कर सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है, परीक्षा केंद्र पर पहुंचने से पहले किन किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए। जब आप एग्जामिनेशन सेंटर पर जाते हैं तो आप अपने साथ अपना फ़ोटो और अपना जो आईडी है यानी कि आधार कार्ड, उसको लेकर ज़रूर जाएं, क्योंकि अगर आपके एडमिट कार्ड में कुछ चीज़ें मिस्टेक है, अगर मैच नहीं कर रही हैं, तो वहाँ से आपका आईडी कार्ड अगर रहेगा, प्रूफ रहेगा, तो आपको एग्ज़ाम से कोई बाहर नहीं करेगा, आप आराम से एग्ज़ाम वहाँ पर दे सकते हैं, आपको परेशानी कोई नहीं होने वाली है। अगर आपके एडमिट कार्ड में आपका फ़ोटो वगैरह मैच नहीं करता है तो आपको अपने पास फ़ोटो रखना है, तो जब भी ज़रूरत पड़ती है तो आप वहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो इन दो बातों का आपको ध्यान रखना है कि अपना फ़ोटो और आईडी जो भी पहचान पत्र है उसको आप ज़रूर साथ में लेकर जाएँ जब भी आप सेंटर पर जाते हैं। तो नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है, परीक्षा हॉल में सभी प्रश्नों को कैसे हल करें। जो भी आप एग्जाम अगर देने जा रहे हैं और एग्जामिनेशन हॉल में पहुंचने के बाद जो भी क्वेश्चन आपके पेपर में आता है, जितने भी क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने के लिए बोला जाता है, आप सभी क्वेश्चन जरूर अटेम्प्ट करके आएंगे, कोई क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है। एक बात तो आपको बिल्कुल, इस बात को आपको बिल्कुल भूलना नहीं है कि आप कोई क्वेश्चन वहाँ से छोड़ कर नहीं आएंगे, सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आएंगे, क्योंकि अभी तक सारे टॉपिक के बारे में आप पढ़े ही होंगे कुछ ना कुछ। अगर जो क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं आपको आ रहा है, फिर भी उस टॉपिक से रिलेटेड जो भी चीज़ें आपको पता है तो उसको आप वहाँ पर ज़रूर लिख कर आएंगे। क्वेश्चन आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना है। कहने का मतलब यही है कि आपको क्वेश्चन छोड़ कर नहीं आना, सारे क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करके आना है। थोड़ा थोड़ा ही आप लिखेंगे लेकिन आपको सारे क्वेश्चन वहाँ पर अटेम्प्ट करके आना, एक भी क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो सभी प्रश्नों को हल करने के लिए समय को कैसे मैनेज करें। तो जो भी आपका क्वेश्चन है और जो भी आपका टाइम है, टाइम की अगर बात करें तो आपको सभी पेपर के लिए पॉलिटेक्निक में ढाई घंटे का टाइम मिलता है, ठीक है। पचास नंबर का अगर पेपर है तो ढाई घंटे का यहाँ पर आपको टाइम मिलता है। केवल जो ड्राइंग का पेपर होता है, चाहे किसी भी ब्रांच का हो, किसी भी ईयर के स्टूडेंट हो, ड्राइंग के पेपर के लिए टाइम आपको तीन घंटे मिलता है केवल ड्राइंग के लिए। और यहाँ पर आपको जो ड्राइंग का नंबर भी आपका कुछ ज़्यादा होता है, साठ नंबर का भी ड्राइंग का पेपर आता है। तो केवल ड्राइंग का तीन घंटे का होगा, बाकी सभी पेपर आपके ढाई घंटे में। जैसे आपके बोर्ड के जो एग्जाम होते थे, यू पी बोर्ड वगैरह के, तो वो तीन घंटे के पेपर होते हैं, तीन से ज़्यादा पंद्रह मिनट और भी मिलता है आपको। लेकिन यहाँ पर पॉलिटेक्निक में क्या है कि जो सेकंड ईयर थर्ड ईयर के स्टूडेंट हैं उनको पता होगा, लेकिन जो फर्स्ट ईयर के हैं उनको नहीं पता होगा। ढाई घंटे का ही पेपर होता है आपका यहाँ पर। तो ढाई घंटे में आपको सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं और टाइम का कैसे मैनेजमेंट करेंगे, तो लगभग लगभग अगर देखा जाए तो पांच पार्ट आपको यहाँ पर अटेम्प्ट करने होते हैं। जो भी पेपर है, पेपर का पैटर्न जिस भी तरीके से होगा आपका, पांच पार्ट लगभग अटेम्प्ट करने होते हैं। तो पांच पार्ट को जैसे मान लीजिए छः सात पार्ट आपके पेपर में दिया हुआ है, तो उसमें से एक दो ऑप्शन में रहता है, पांच पार्ट अटेम्प्ट करने होते हैं। तो एक पार्ट में मान लीजिए दस नंबर का है, तो आप पांचों पार्ट को जो भी टाइम का टाइम डिसाइड करेंगे, इक्वल टाइम देंगे पांचों पार्ट पे। तो आपको करना क्या है कि एक पार्ट पे आपको पहले ही आप डिसाइड कर लेंगे, जैसे ढाई घंटे का टाइम है तो एक पार्ट पे आपको तीस मिनट का टाइम यानी कि आधे घंटे का टाइम आपको देना है, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं देना है। उतने में जितना हो पाए, यानी कि एक पार्ट में जितने भी क्वेश्चन होंगे आप तीस मिनट के अंदर अंदर आप उसको कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे।
तो अगर बहुत ज़्यादा नहीं लिख पाते, थोड़ा थोड़ा ही लिखेंगे, क्योंकि पॉलिटेक्निक में आपका यूपी बोर्ड की तरह नहीं है कि कुछ भी आप लिख के वहाँ पर चले आते हैं। टू the point आपको आंसर देना है, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा घुमाना नहीं है। कोई भी आपका क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसका डायरेक्ट आप जो भी उसका डिफिनीशन है डिफिनीशन दे सकते हैं, उससे रिलेटेड कोई फार्मूले है तो फार्मूले लिख सकते हैं, एक दो लाइन में आप डिफिनीशन दे सकते हैं। कोई डायग्राम है तो डायग्राम आप वहाँ पर बना देंगे। तो इस प्रकार से आंसर आप छोटे में ही देंगे, लेकिन टू the point आप देंगे, बहुत ज़्यादा लिखने की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप कोशिश करेंगे कि ढाई आधा घंटा जो हमारा एक पार्ट के लिए मिल रहा है, आधे घंटे में हम सभी क्वेश्चन, जो भी दो तीन क्वेश्चन आपके एक पार्ट में है, सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें। ऐसा नहीं कि एक ही क्वेश्चन को लिखते रह गए और बाकी दो क्वेश्चन आप नहीं कर पाए एक पार्ट का और तीस मिनट आपका बीत गया, तो ऐसा नहीं करना है। तीनों क्वेश्चन को थोड़ा थोड़ा करेंगे, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके हम तीनों क्वेश्चन को आधे घंटे में अटेम्प्ट कर लेंगे। इस प्रकार से आधे आधे घंटे हम सभी पार्ट पर देंगे। अगर पांच पार्ट करना है तो आराम से आप पांच पार्ट में तीस तीस मिनट दे सकते हैं। इस प्रकार से टाइम का आप मैनेजमेंट कर लेंगे। नेक्स्ट हमारा है ड्राइंग शीट को कैसे मैनेज करें। जैसे ड्राइंग शीट आपकी जो मिलती है तो आपके ड्राइंग कभी कभी क्या होता है कि आप बड़ी ड्राइंग बना देते हैं तो ड्राइंग शीट आपकी छोटी पड़ जाती है। ड्राइंग शीट पे आपको टाइटल बनाना होता है, टाइटल बॉक्स भी आप बनाएंगे साइड में अपना डिटेल वहाँ पर लिखने के लिए। इसके बाद से हमको क्या करना है, जो ड्राइंग शीट है दोनों साइड से हम यूज़ करेंगे। तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से आप पार्टीशन कर सकते हैं। एक पार्ट में जो भी आपको ड्राइंग बनाने के लिए मिला है, इधर से आप क्वेश्चन स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन कर लिए, सेकंड कर लिए, ठीक है। पीछे बैक में भी आप यूज़ कर सकते हैं, थर्ड फोर्थ चार पांच क्वेश्चन इसमें भी आपको लगभग मिल जाते हैं। तो आप अगर ड्राइंग बहुत बड़ी बन रही है, सीट कम पड़ रही है, तो आप क्या करेंगे, ड्राइंग का जो स्केल लेंगे, स्केल आप छोटा करके कि आपकी जो ड्राइंग छोटी बने, बहुत ज़्यादा छोटी भी नहीं बनाएंगे, जितना इतना बनाएंगे कि क्लियर सारी ड्राइंग आपको दिखे। तो इस प्रकार से सीट में दोनों साइड आपका यूज करना होता है। ऐसा नहीं कि एक ही साइड बनाएंगे, जैसे आप अपने कॉलेज वगैरह में बनाते हैं तो ऐसा नहीं है कि आपको सीट जो मिलेगी सीट को दोनों साइड यूज करना है, फ्रंट भी और बैक भी। इस प्रकार से दोनों साइड में सीट को मैनेज करके आप वहाँ पर ड्राइंग को बनाएंगे। तो पूरी ड्राइंग आपको वहाँ पर भी बनानी है। और ड्राइंग में एक चीज़ आपको ध्यान देना है कि एक स्टूडेंट का कमेंट आया था कि जो भी ड्राइंग हम बनाते हैं अपने चैनल पर आपको पढ़ाने के लिए, तो उसमें क्या है कि कुछ कलर का यूज करते हैं, ठीक है। कलर का यूज इसलिए करते हैं कि आपको ड्राइंग जो है अच्छे से क्लियर समझ में आए, ठीक है। तो आपको वहाँ पर कलर का यूज़ नहीं करना है। किसी स्टूडेंट का कमेंट था कि क्या हम भी कलर यूज कर सकते हैं ड्राइंग के पेपर में, तो अगर आपको नहीं पता है तो बता दें कि आपको बिल्कुल भी कोई कलर यूज़ नहीं करना। वहाँ पर केवल जो ड्राइंग का पेपर आपका, उसमें आपको पेंसिल का केवल यूज़ करना है, पेंसिल का यूज़ करके ड्राइंग को बनाना है। अपना डिटेल जो है जैसे रोल नंबर वगैरह लिखने के लिए आप पेन का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो ड्राइंग आप बनाएंगे केवल पेंसिल से ही बनाएंगे। पेंसिल में आप उसमें लाइट या डार्क पेंसिल का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन किसी भी कलर पेन का, किसी भी पेन का आपको यूज़ नहीं करना। तो ये बात आप ध्यान देंगे, क्योंकि हम लोग जो ड्राइंग बनाते हैं आपको समझाने के लिए कलर का यूज़ कर लेते हैं, लेकिन आपको एग्जाम में कलर का यूज़ नहीं करना है। जो आपका जो थियोरेटिकल सब्जेक्ट है, अगर उसमें कोई डायग्राम आप बनाते हैं फ्री हैंड, तो उसमें आप पेन से बना सकते हैं, लेकिन कलर वगैरह का आपको ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान देंगे। नेक्स्ट हमारा है थियरी और न्यूमेरिकल का जो पार्ट होता है, जैसे मान लीजिए कोई सब्जेक्ट होता है, न्यूमेरिकली सब्जेक्ट होता है, उसमें थियरी भी कुछ रहती है, छोटे छोटे फार्मूले वगैरह, डिफिनीशन वगैरह। तो आपको कौन से पार्ट को अटेम्प्ट करना चाहिए? अगर थियरी भी पूछता है आपके एग्जाम में और न्यूमेरिकल भी किसी पेपर में, तो अगर थियरी और न्यूमेरिकल दोनों पूछता है तो न्यूमेरिकल ज़्यादातर कोशिश करना चाहिए। अगर न्यूमेरिकल आपका तैयार है तो न्यूमेरिकल ही करके आए, क्योंकि न्यूमेरिकल पे आपको अच्छे नंबर मिलने के चांसेस रहते हैं, थियरी में उतने नंबर आपको नहीं मिल पाते हैं। तो न्यूमेरिकल अगर आपका सही से तैयार है तभी आप करें, नहीं तैयार है तो आप थ्योरी को अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो इस प्रकार से जैसे कोई सब्जेक्ट होता है न्यूमेरिकली है, कभी कभी उसमें थ्योरी पूछ लेता है तो बच्चे ज़्यादा वहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आपको दोनों चीज़ें तैयार करके जानी है, थ्योरी भी और न्यूमेरिकल भी। ऐसा नहीं कि बिल्कुल थ्योरी तैयार कर लिए, न्यूमेरिकल कुछ नहीं आपको पता है, तो दोनों पार्ट आपको मैनेज करके जाना है। तो यहाँ से आपको अगर न्यूमेरिकल आता है तो न्यूमेरिकल को करेंगे, नहीं आता है तो आप थ्योरी को अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो ये तो थे आपके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो इसी प्रकार से आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। और वहाँ पर अगर फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं तो उनके लिए बता दें, जो भी आपको कॉपी मिलेगी, कॉपी बिल्कुल प्लेन मिलेगी। आपके कॉलेज में भी बताया गया होगा कि प्लेन कॉपी पे आपको लिखना होता है, तो कोई लाइनिंग वाली कॉपी वहाँ पर नहीं मिलती है, आपको प्लेन कॉपी ही मिलती है। प्लेन कॉपी पे आपको आंसर देना होता है। और ज़्यादातर कोशिश करें आप बी कॉपी ना लें, ए कॉपी में ही सारे क्वेश्चन का आंसर दे दें। बहुत ज़्यादा पेजेस होते हैं, आप आराम से एक कॉपी में आंसर दे। आंसर को बहुत बढ़ा चढ़ा के लिखने की जरूरत नहीं है। जो भी आंसर आप लिखते हैं टू the point लिखे, आप डायरेक्ट उसका जो भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसका डिफिनीशन लिखे। कोई भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसका आंसर देने का तरीका क्या है, अगर कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सबसे पहले तो आप उसका डिफिनीशन लिखें। डिफिनीशन के बाद अगर उससे रिलेटेड कुछ और पॉइंट्स है, उसके टाइप्स है, उसका क्लासिफिकेशन है, तो उसके अगर पूछ रहा है तब क्लासिफिकेशन आप लिख सकते हैं। और जो भी आपके पॉइंट है से उसके फैक्टर्स हैं, तो फैक्टर्स के जो भी चीज़ें आप लिखेंगे उसको अगर हम हेडिंग वाइज लिखें, हेडिंग कुछ आपका बन सकता है उसमें, तो हेडिंग वाइज लिखेंगे। जैसे थियरी है तो थियरी को अगर हेडिंग आप बना के लिखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहता है। और थोड़ा हाईलाइट जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा उसको आप हाईलाइट अंडरलाइन कर सकते हैं। तो इससे क्या होता है कि एग्जामिनर जो एग्जामिनर होते हैं चेक करते कॉपी, तो ज़्यादा उनका वहाँ पर फोकस होता है। जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है या फिर कोई फार्मूले हैं तो उसको आप हाईलाइट वहाँ पर कर सकते हैं। तो इस प्रकार से ये पूरा आपका कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट था आपके एग्जामिनेशन से रिलेटेड। अगर आपको कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने जो भी क्वेरी है उसको पूछ सकते हैं। तो ऐसे ही वीडियोज़ के लिए आप चैनल पर बने रहें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।